हाय एवरीवन, ये वेडनेसडे मॉर्निंग का व्लॉग है। तो मॉर्निंग हो चुका है, आस्था को मैंने रेडी कर दिया है और वो अभी कर रही है अपना होमवर्क। होमवर्क करने के बाद वो अपने होमवर्क को डालेगी फ़ोल्डर में। फ़ोल्डर में डालने के बाद वो उसे पैक कर देगी। फिर उसको याद, फिर सॉरी याद नहीं आया, उसने मुझसे पूछा मम्मा मैं क्रेयॉन्स लेके जाऊँ, पर ये सब अलाउ नहीं है क्योंकि स्कूल वाले देते हैं वहाँ पे। बस इसको लंच बॉक्स और वाटर बॉटल लेके जाना होता है। फिर वो यहाँ पे अपना शू पहन रही है और जब वो इंडिया गई थी और और मेरी दीदी के बच्चों को देखती थी वो यूनिफॉर्म में जा रहे हैं, नोटबुक्स लेके जाते हैं, तो ये सब चीज़ यहाँ नहीं, ये सब यहाँ पे नहीं लेके जा सकती है। तो वो उसको एवरीडे बोलती है मम्मा मुझे यूनिफॉर्म चाहिए। तो वो बस स्टॉप के लिए निकल गई है और मैं अपने किचन के विंडो से ये शूट कर रही हूँ। बस यहाँ पे आ गई थी, जैसे ही वो दोनों निकले हैं और बस यहाँ पे आ गई है। तो आस बस आने के बाद फिर क्या था, संकेत उसको जल्दी ड्रॉप करके आया और मुझे ब्रेकफास्ट बनाना था तो मैं आगे का शूट नहीं कर पाई। तो मैं डायरेक्ट इवनिंग का व्लॉग दिखा रही हूँ। मैं जा रही हूँ स्विमिंग क्लास के लिए और यहाँ पे बच्चों का बैंड का ग्रुप है, स्कूल के बच्चों का, जो कि प्रैक्टिस के लिए जा रहे थे। तो अभी बस मैं निकल गई हूँ और ये है एक अंडर कंस्ट्रक्शन वाला, अंडर कंस्ट्रक्शन हाउस, जो कि अभी अंडर कंस्ट्रक्शन था। तो आप यहाँ देख सकते हैं मिशिगन का ग्रीनरी मतलब बहुत ही सुंदर है। और यहाँ के घर अगर आप देखेंगे ना बहुत ही अच्छे लगते हैं, अंदर से तो बहुत ही अच्छा है, पर इसको मेंटेन करने में ना बैंड बज जाती है। तो हम तो अभी रेंटेड अपार्टमेंट में रहते हैं, पता नहीं हमारा कब होगा घर। लेकिन हाँ अभी फॉल भी आने वाला है तो थोड़ा थोड़ा फॉल कलर दिखने लगा था और फॉल में बहुत ही सुंदर लगता है, है मतलब सारा ऐसा कलरफुल होगा, उसके बाद विंटर आते ही सारा ड्राई हो जाता है। तो मैं आस्था की स्विमिंग क्लास में पहुंच चुकी हूं और आस्था आज बहुत ही फ्रीली किक कर रही थी और फिर बहुत स्टेबल भी थी। थोड़ा फर्स्ट क्लास में थोड़ा नर्वस थी पर आज उसने बहुत अच्छा किया। और ये इवनिंग का सनसेट ना मुझे कैप्चर करना बहुत पसंद, बहुत अच्छा लगता है। तो बस अभी मैं निकल गई हूँ कॉस्को के लिए, मुझे कुछ ग्रॉसरी शॉपिंग करनी थी और हम यहाँ पे कॉस्को पहुँच गए हैं। संकेत और अमू कार में थे, मैं और आस्था अंदर गए थे। तो आस्था यहाँ पे खेल रही है और उसका हेयर वेट था तो मैं उसका पोनीटेल नहीं बनाई क्योंकि वो स्विमिंग के लिए गई थी। और यहाँ पे ढेर सारे प्लांट्स थे, प्लांट्स देख के तो मुझे मन किया लेने का, पर ले नहीं सकती थी क्योंकि फिर विंटर में ये ना ड्राई हो जाते हैं और अभी विंटर आ चुका है तो मुझे लगता है कि पैसा वेस्ट हो जाएगा। और ये है क्रिसमस ट्री, मतलब अभी क्रिसमस का भी डेकोरेशन आ गया है, डेकोरेशंस आ गए हैं यहाँ पे। और ये सब ना जब अपने घर के आगे लगाते हैं ना ये सारे डेकोरेशंस तो बहुत ही अच्छा लगता है, स्पेशली उस टाइम स्नो होता है तो और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। और ये मेरा है प्रिंसेस का डायमंड रिंग, मैं ये लास्ट ईयर ली थी, मेरे साइज़ का नहीं था मैंने ले के रिटर्न कर दिया। पर अभी मुझे, मैं इसको अपने लिस्ट में डाल रही हूँ कि मुझे ये डायमंड ब्रेसलेट और ये दो रिंग चाहिए कभी भी। उसके बाद मैं आ गई ड्रेस वाले सेक्शन में और ये स्टोर इतना बड़ा है ना कि मैं इसमें आपको हाफ़ का भी हाफ़ दिखा रही हूँ। और ये हेलोइन कॉस्ट्यूम है यहाँ पे। आस्था देख रही थी कि उसको कौन सा लेना है। तो यहाँ पे एल्सा का था, जैस्मिन, प्रिंसेस और यहाँ पे आप देखेंगे पिंक वाला ये यूनिकॉर्न ड्रेस है। और फायर फाइटर का भी ड्रेस था, कॉस्ट्यूम था। उसके बाद आस्था ने ट्राई किया कि मुझे मरमेड ड्रेस ट्राई करना है। तो वो उसको निकाल के ट्राई करने लगी और पूछी, मामा, मैं कैसी लग रही हूँ? तो मैंने सोचा कि हेलोइन में मैं इसको दे दूँगी ये ड्रेस। तो अभी मैं जा रही हूँ पनीर लेने के लिए। तो ये चीज़ वाला पूरा एरिया है, इसमें सिर्फ़ चीज़ ही है और डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं चीज़, पर मैं तो ज़्यादा मोज़रेला लेती हूँ। उसके बाद मैं जा रही हूँ मिल्क लेने के लिए डेयरी वाले सेक्शन में। तो यहाँ पे है, ये आप देख सकते हैं, ये है सारा डेजर्ट वाला एरिया, इसमें सिर्फ डेजर्ट है। तो बस अभी मैं जा रही हूँ मिल्क लेने के लिए। और ये जो डेयरी वाला सेक्शन है ना, इसके अंदर मतलब ये बहुत ही बड़ा फ्रीज़र है। जाने के बाद इतनी ठंड लगती है ना, और मैं हाफ टी शर्ट में थी तो मुझे तो कुछ ज़्यादा ही लग रहा था। तो फिर मैं यहाँ से मिल्क ले ली। उसके बाद मैं ली एग, क्योंकि आस्था नॉन वेज चिकन वगैरह नहीं खाती है, पर मैं उसको एग देती हूँ। विंटर भी आ गया है तो बच्चों के लिए अच्छा होता है, तो मैं उसको एग देती हूँ। और मैं ग्रॉसरी शॉपिंग अपना कर चुकी हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं पम्पकिन। हेलोइन आते ही आपको, सॉरी फॉल सीज़न आते ही आपको पम्पकिन दिखेगा। सब उसको कार्व करके हेलोइन के टाइम अपने घर के आगे लगाते हैं। और ये एक आई बॉल वाला चॉकलेट था, वो हेलोइन थीम पे बेस्ड है। तो और फिर मैं यहाँ पे आ गई फुटवेयर सेक्शन में, और मुझे लेना था शू, पर मैं सोची थोड़ा वेट कर लेती हूँ, नेक्स्ट वीक लूँगी। और ये मेरा फेवरेट रोल है, फेवरेट है कोकोनट रोल्स। उसके बाद ये आप देख सकते हैं कितने फ्रेश फ्लावर्स हैं, रोजेज़ हैं, और ये डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में है। फिर मैं निकल गई हूँ बिलिंग करवाने के लिए। तो मैं सेल्फ बिलिंग वाले लाइन में जा रही हूँ, क्योंकि बाकी सारे काउंटर पे बहुत ज़्यादा बहुत लंबी लाइन थी। फिर मैं यहाँ पे बिलिंग करवा रही हूँ। और आस्था को के लिए मैंने लिया था दो वाटर बॉटल। ये बहुत ही अच्छा लग रहा था, तो मैंने सोचा कि ले लेती हूँ। और साइज़ में भी थोड़ा बिग था, तो स्कूल जाती है ना, तो उसके पास एक छोटा बॉटल है, तो उसको फिर वहाँ से दोबारा फिर पानी उसको फिल करना पड़ता है अपने बॉटल में। तो और ये है फूड कोर्ट, यहाँ पे आप फूड को ऑर्डर कीजिए और यहाँ से इस वाले सेक्शन से आप फूड को पिक कर सकते हैं। और फिर मैं निकल गई हूँ पार्किंग के साइड। उसके बाद मैं जा रही हूँ अपनी कार के पास, और वो जो वाइट वाली कार है वो मेरी है। So thanks for watching.